दोस्तो आज हम करने वाले हैं unboxing और review M6 projector का बहुत सारे अलग-अलग brand के नाम पे यह projector एबेलेबल है मगर यह projector हमारे पास में आया है टोन जो company की और से basically जो है मैं unboxing नहीं करता हूँ only review करता हूँ मगर यह projector जो है unboxing ज़रूरी है इसलिए जो है इसका मैं unboxing कर रहा हूँ दोस्तो यह projector कुछ इस तरह का cartoon box में pack होके आता है box के अंदर एक और box आपको देखने को मिलेगा तो इसको चलिए हम निकालते हैं तो इसको हम निकालते हैं और box के अंदर आपको एक bag मिलेगा जिसके अंदर projector और accessories मिलेंगी दोस्तो यह projector जो है एक traveler projector है यानि कि इस projector को आप कहीं भी travel करके अगर आप कहीं जा रहे हैं तो इसको जो है easily ले के जा सकते हैं बाकि जितने भी projector आते हैं उस पे जो है इस तरह का आपको traveler bake के साथ में नहीं मिलेगा इस वज़े से जो है मैं उसका उतना ज्यादा unboxing नहीं करता हूं important चीज यही है कि इसका जो bag है यह काफी बढ़िया bag है और इस projector को जो है आप कहीं भी travel कर रहे हैं तो ले की जा सकते हैं ठीक है तो इस तरह से जो है open कीजिए side में आपको एक pocket मिल जागा जहां पर आपको projector के सारे accessories मिल जाएंगे और यहां पर आपको जो है मिल जागा projector दो मेरे ख्याल से किसी भी projector के लिए useful नहीं है उसके बाद में एक bag मिलेगा एक remote जो already मैंने जो है निकाल के रखा हुआ है यूज किया हुआ है एक power cable जिसको भी मैंने जो है निकाल के रखा है और उसके बाद में आप यहां देख सकते हैं एक HDMI cable एक AV cable एक user manual आपको समझने के ल करना है कैसे यूज करना है दो इस तरह के thread screw मिल जाएंगे और back के अंदर आपको यह belt मिल जाएगा जो projector में हमें fit करना है दोस्तों आप बारी आती है projector को निकालने की तो projector को चलिए हमें निकाल लेता हूँ दोस्तों projector को जो है हमने carrybacks निकाल दिया है इसको हम open करते हैं cover open कर दिया है और यह है M6 projector यहां पर आप देख सकते हैं LED smart HD projector लिखा हुआ है सामने के तरफ आपको lens protection cap देखने को मिल जाएगा नीचे के तरफ आपको जो है rubber food मिल जाएंगे और उसके बाद में आपको tripod mount का भी mount कर सकते हैं projector के दोनों ही तरफ आप देखेंगे तो speaker मिल जाएंगे left and right और projector के जो right side है वहाँ पर आपको एक fan मिल जाएगा जो projector के अंदर की heat को बाहर निकाल सकेगी पीछे के तरफ अगर देखें तो यहाँ पर आपको power cable input का option मिल जाएगा power on up button मिल जाएगा इसके बाद projector के उपर के तरफ अगर देखें तो यहाँ पर आपको focus positioning wheel के साथ साथ पीछे के तरफ आपको physical buttons मिल जाएंगे जिसकी मदद से आप projector को operate कर सकते हैं पीकर के दोनों side आपको इस तरह का thread मिल जाएगा जो की इस belt को इस तरह का thread दिया हुआ है इसकी मदद से हम इसको यहाँ से fit कर सकते हैं दो दोस्तों यहाँ पर हमने अपने projector को ready कर दिया है fit कर दिया है और इस तरह से आप इसको carry करके कहीं भी ले सकते हैं इसके इलाबा जो bag दिया हुआ है यह भी जो है काफी बढ़िया है और यहाँ पर यह अगर बैक से किसी वज़े से अगर आपके हाँ से छूट की भी गिरता है तब भी जो है projector damage नहीं होगा तो अंदर में जो है form अच्छा से दिया हुआ है साथ ही साथ इसका जो material है यह मेरे हैल से waterproof भी है हो सकता है कि अगर थोड़ा बहुत अगर गिला भी हो बारिस में अगर गिला भी हो तो जादा तर जो है यह पानी अंदर की तरफ नहीं जाएगा इस तरह का जो है मुझे लग रहा है बना हुआ है यहाँ पर और भी कुछ च 16GV internal storage के साथ में आता है यह projector जो है dual band Wi-Fi को support करता है साथ ही साथ Bluetooth 5.0 के साथ में आता है तो यहाँ पर जो है आप अपने Bluetooth speaker या फिर Bluetooth home theater को जो है easily connect करके बढ़िया sound का experience ले सकते हैं projector की जो brightness है 5000 lumens का है contrast ratio 4000 is to 1 का है तो यह तो है projector की specification अब projector के अंदर और कौन-कौन से option या फिर settings आपको देखने को मिलेगी तो यहाँ projector में जो है आपको manual keystone correction देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पर आपको जो है projector के अंदर जो है settings में 4D keystone correction आपको option मिल जाएगा तो आप जो है projection मिल जागा यानि कि आपको जो है screen को अगर छोटा या बड़ा करना है तो उसको भी adjust कर सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपको जो है projection mode का option मिल जागा साथ ही साथ आपको जो है aspect ratio का भी option मिल जागा तो यह तो हुए projector की features और specification अब बात करते हैं इसकी picture quality और इ इस तरह का interface जो है आपको और भी बहुत सारे projector में देखने को मिलेंगे जैसे की h2 projector या फिर ls845 projector का जो review किया था उसका भी जो interface है वो सेम ही आता है brightness की बात करें तो company की according यह 5000 lumens का है मगर इसका जो screen आप देखेंगे जो interface देखेंगे तो वहाँ पर जो है आपको यहाँ प अगर आप कोई भी content play करते हैं कुछ भी अगर play करते हैं तब आपको यहाँ पर brightness थोड़ी अच्छी खासी देखने को मिलेगी तो यहाँ पर इंटरफेस है थोड़ा dark वाला इंटरफेस है इस परजे से आप जब projector को on करेंगे आपको brightness की कमी नजर आएगी मगर जब आप content देखते हैं तब आपको यहाँ पर ठीक ठाक brightness देखने को मिलेगा दोस्तों यह projector जो है एक traveler projector है और यह एक table वाला projector है तो यहाँ पर आपको इस चीज़ का ध्यान जरूर देना पड़ेगा कि projector को आपको exact center में आपको setup करना पड़ेगा चाहे वो vertical हो या फिर horizontal हो आपको projector को जब center में setup करेंगे तभी जो है आपको accurate image blur free image जो है आपको देखने को मिलेगा क्योंकि projector में आपको manual keystone correction दिया नहीं है इस वज़े से हो सकता है कि आप अगर projector को थोड़ा भी उपर या नीचे की तरफ करें तो सायद आपका जो है उपर या नीचे का जो side है वो blur देखने को मिलेगा तो projector को जो है आपको center में रखने की जरूवत है blur free experience के लिए दोस्तों इस projector का जो budget range है जो भी price है उस range में ये projector ठीक ठाक brightness आपको दे देता है यानि के दोस्तों आप अगर first time अगर projector को use करेंगे आपने इससे पहले कभी भी projector use नहीं किया है तो आपको जो है brightness में या vivid color यहाँ पर देखने को मिलेगे सारे color जो है आपको काफी बढ़िया नजर आएंगे black जो है आपको full black नजर आएगा तो color के मामले में ये projector जो है काफी अच्छा आपको color production कर देता है जिससे जो है आपका जो viewing experience है जो cinema का experience है वो काफी अच्छा आपको मिलने वाला है तो द total होता है 15,000 प्लस यानि के 15,000 से 15,300 के करीब कुछ बिल बनता है तो यह जो है आप अगर टेंडिंग एजर के साइड में देखेंगे तो यह प्राइज है आप जो है डारेक्स सेलर से कॉंटेक्ट कीजे और आप जो है इस projector के बारे में या फिर इस projector का जो best प्राइज है व आप इस projector के बारे में कुछ भी जानना चाते हैं या फिर पर्चेस करना चाते हैं तो जो है आप डारेक्स से कॉंटेक्ट कीजे और आपको यह प्रोजेक्टर जो है best price पे आपको मिल जाएगा तो दोस्तों यह था M6 projector का review उमीद करूँगा दोस्तों कि यह वीडियो आपक आपको मिलते रहे आज का वीडियो बस इतने ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद